Alchemist play by Ben Jonson. हाँ तो इसमें देखिए the Alchemist ये प्ले है, अब प्ले में क्या है? तो ये प्ले में एक कॉमेडी है, Ben Jonson के द्वारा लिखा गया है। तो सबसे पहले Ben Jonson के बारे में देख लेते हैं, about the writer Ben Jonson. अब देखिए Ben Jonson का वैसे पूरा नाम था Benjamin Jonson. Means Ben Jonson या Benjamin Jonson was an English playwright and poet, writers and theorists of English Renaissance literature. तो Ben Jonson जो है ये एक इंग्लिश प्ले राइट हैं, पोएट हैं, पोएट थे, राइटर्स थे, थियोरिस्ट्स थे। और ये किस पीरियड से बिलोंग करते हैं? तो इंग्लिश रिनेसा पीरियड से बिलोंग करते हैं। बॉर्न, इनका जन्म कब होता है? 11 जून 1572, 11 जून 1572 ईस्वी को ये पैदा होते हैं। एंड डाइड, और इनकी डेथ होती है 16 अगस्त 1637, 16 अगस्त 1637 ईस्वी को इनकी डेथ होती है, और वो भी पैंसठ साल की उम्र में, 65 एज में इनकी डेथ हो जाती है। He is generally regarded as the second most important English dramatist after William Shakespeare और during the reign of James first. देखो इनको Ben Jonson को विलियम शेक्सपियर के बाद में एक सेकंड इम्पॉर्टेंट ड्रामेटिस्ट माना जाता है, और वो भी जेम्स फर्स्ट के शासनकाल में। मतलब जब जेम्स फर्स्ट राजा था तो उस समय में सबसे बड़े, सबसे पहले नंबर पर ड्रामेटिस्ट के मामले में विलियम शेक्सपियर थे, और दूसरे नंबर पर इनको रिगार्डेड किया जाता था। Among his major plays are the comedies. इनके मेजर प्लेज में ज़्यादा ये किससे पॉपुलर हुए हैं? तो ज़्यादा ये कॉमेडीज से ही पॉपुलर हुए हैं। और इनकी कॉमेडीज हैं, कुछ कॉमेडीज का नेम है। पहला है every man in his humour, 1598 में लिखा गया, नियर अबाउट, है ना। वोलपोने, वोलपोने 1605 में लिखा गया। और द एपिकोइनी या द साइलेंट वुमेन 1609, 1609 ईस्वी में, और the Alchemist ये 1610 ईस्वी के आसपास लिखा गया। और बार्थोलम्यू फेयर इसको लिखा गया 1614, 1614 ईस्वी में। अब चलिए इस प्ले के बारे में देख लेते हैं, about the play Alchemist. It is a comedy, ये Alchemist एक कॉमेडी है इन फाइव एक्ट्स, जिसमें पांच एक्ट हैं, मतलब ये फाइव एक्ट्स कॉमेडी है by Ben Jonson, Ben Jonson के द्वारा लिखा गया। Performed in 1610, first time perform कब किया गया? 1610 में परफॉर्म किया गया। Published in 1612 by the King's Men, लेकिन इनको पब्लिश किया गया 1612 ईस्वी में, वो भी किंग्स मैन जो कि ड्रामा कंपनी थी विलियम शेक्सपियर की, उनके द्वारा इसको बारह, सोलह सौ बारह ईस्वी में पब्लिश किया गया।
The play concerns the turmoil of deception that ensues when Lovewit leaves his London house in the care of his scheming servant Face. देखिए यहाँ पर ये पोएम उस समय शुरू होती है, उस आ, इस पोएम की शुरुआत तब होती है जब लवबिट लंदन चले जाते हैं अपने घर को छोड़कर और अपने घर को अपने सर्वेंट जेरमी या बटलर जेरमी या फेस के निगरानी में छोड़कर चले जाते हैं। तब ये फेस जो है उनके घर को एक एज अ कॉन बिजनेस की तरह यूज करता है, लवबिट के घर को। अब यहाँ पर देखिए, it is generally considered Jonson's best and most characteristics comedy. अब ये जो है Alchemist है, ये जॉनसन की बेस्ट और मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक्स कॉमेडी में कंसीडर किया जाता है। मतलब अगर जॉनसन को सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी, नेम, फेम किससे गेन हुआ तो इनके इस कॉमेडी the Alchemist से ही इन्होंने गेन किया name and fame fame. Samuel Taylor Coleridge, जिनको कहते हैं S T Coleridge, believed, S T Coleridge ये विश्वास करते थे that it had one of the three most perfect plots in the literature, कि ये जो है लिटरेचर में जितने भी परफेक्ट प्लॉट हैं उनमें से एक top most three perfect plot में से एक है, मतलब top most three perfect plot में आती है ये। Since the play is set in contemporary London 1610, the same year the Alchemist was first staged. जैसा कि ये प्ले इसकी सेटिंग कंटेम्प्रोरी लंदन में है और 1610 ईस्वी में इसको लिखा गया और उसी ईयर में, मीन सेम ईयर में Alchemist को first time perform stage performance Kingsman drama company के द्वारा कर भी दिया गया था। It's chock full of shout shout outs to local places, ये जो है इसमें लोकल प्लेस को दिखाया गया है, इवेंट्स को दिखाया गया है and the types of people that original audience would have recognised. और यहाँ पर एक टाइप्स ऑफ पीपल को भी दिखाया गया है जो कि एक ओरिजिनल ऑडियंस को जो है रिकॉग्नाइज कर चुके हैं। अब इसकी थीम्स क्या है, तो Alchemist की थीम्स है, एक तो एल्केमी है और दूसरा ट्रांसफॉर्मेशन है। अब एल्केमी एक प्रकार की स्टडी होती है जिसमें आ, मतलब आ, किसी भी मेटल्स को सोने में कन्वर्ट कर दिया जाता है, तो इसकी स्टडी को एल्केमी कहा जाता है। और ट्रांसफॉर्मेशन रिलीजियन है, इसमें सेक्स एंड ग्रीड को दिखाया गया है, डिसेप्शन एंड गलिबिलिटी को दिखाया गया है, है ना। देखो एक गलीबल होता है, आदमी कहता है वो बहुत गलीबल इंसान है, ठीक, मतलब बहुत खुश मिजाज टाइप का, इस तरह से थोड़ा अपने आप में ही प्रसन्न रहने वाला। रियलिटी वर्सेस डिजायर, यहाँ रियलिटी और डिजायर को दिखाया गया है, है ना, कि लोग क्या-क्या डिजायर करते हैं और रियलिटी में होते क्या हैं। सेल्फ डिसेप्शन को है, फूलिशनेस एंड एरोगेंस को भी इसमें दिखाया गया। ये सारी थीम्स हैं। अब यहाँ बात करते हैं करेक्टर्स की। तो करेक्टर्स में पहला करेक्टर है सटल। देखिए S U B T L E, इसको सबटल बोलना चाहिए, लेकिन सबटल नहीं सटल बोला जाता है, बी साइलेंट रहेगा। Subtle it he is an alchemist. Subtle एक Alchemist होता है, मतलब एल्केमी का स्टडी करने वाला होता है। इन the play, play में सटल को एक Alchemist की तरह प्रेजेंट किया गया है। Who runs a con business, जो कि कॉन बिजनेस चलाता है, वो भी फेस और डॉल कॉमन के साथ मिलकर। It is not clear the name Subtle is either surname और the forename of the character. मतलब यहाँ पर ये क्लियर नहीं है कि सटल का जो है ये सर नेम है या फोर नेम है, ये चीज़ क्लियर कट इस प्ले से नहीं पता चलता है। मतलब इनको सटल ही बोला जाता है, जैसे बाकी सबका, जैसे डॉल का डॉल कॉमन लगा है साथ में, इनका ऐसा कुछ नहीं है सरनेम। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्या है, as the name indicate Subtle is very clever and crafty man. यहाँ पर ये बताया गया है सटल के नाम से ही ऐसा पता चलता है कि सटल जो है बहुत ज़्यादा क्लेवर और क्राफ्टी मैन, धोखेबाज टाइप का आदमी है। और Subtle throughout the play is in conflict with Face another character in the play. Subtle ये पूरे के पूरे प्ले में ये एक दूसरे करेक्टर फेस से लड़ता झगड़ता ही रहता है कि हाँ इस कौन बिजनेस को चलाने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल कौन अदा कर रहा है, तुम कर रहे हो या मैं कर रहा हूँ। ये जो सटल और फेस के बीच में इस बात को लेकर कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है। He is elder than Face, अब ये सटल जो है फेस से बड़ा है, and more learned to have alchemical expertise, और एल्केमिकल एक्सपर्टीज में बहुत ज़्यादा मतलब माहिर है, फेस से ज़्यादा माहिर है और उससे बड़ा भी है। He is also a doctor, ये एक डॉक्टर भी है, in disguise to run his fraud business. मतलब इस फ्रॉड एक्चुअल में नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन इस कॉन बिजनेस, इस, इस फ्रॉड बिजनेस को चलाने में ये एक डॉक्टर का भी रोल अदा करता है। मतलब Alchemist का तो करता है, उसके साथ में डॉक्टर का भी रोल अदा करता है। फिर यहाँ पर अब दूसरा करेक्टर है फेस, जिसका नाम जेरमी होता है। तो he is a faceless character, ये एक फेसलेस करेक्टर है, मतलब इसका कोई फिक्स नाम नहीं है, ये अपना नाम चेंज करता रहता है। The audience has little and no idea about his personality as he change his appearance time and again. Audience को इसके बारे, इसकी पर्सनालिटी के बारे में कुछ खास आइडिया नहीं मिल पाता है, जो मिलता है तो बहुत कम मिलता है। As he change his appearance time and again, क्योंकि ये अपना स्वभाव जो है, अपने आप को समय के अनुसार जो है बदलता रहता है, बार बार बदलता है अपने आप को।
His switch his role constantly. अब इसका जो रोल होता है, बहुत जल्दी वो एक तरह से ऑफ हो ऑन होता रहता है। सम क्रिटिक्स थिंक, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं, कुछ क्रिटिक्स ऐसा सोचते हैं that his real name is Jeremy, कि इसका रियल नेम जो है जेरमी है। मतलब मोस्ट ऑफ क्रिटिक्स यही कहते हैं कि फेस का रियल नेम जेरमी था। However some contradict this point due to his role switching and claims that Jeremy is one of the faces. और जबकि कुछ क्रिटिक्स ये भी कहते हैं कि नहीं भैया ऐसी बात नहीं, इसका रियल नेम जेरमी नहीं है, इसका रियल नेम कुछ और है, जैसे कि फेस एक नाम है वैसे ही जेरमी है, क्योंकि ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि ये बार बार जो चेंज करता रहता है, ज़्यादा तो फेस के ही नाम से जाना जाता है ना, मतलब पूरे प्ले में फेस, जेरमी तो शुरुआत और आखिरी में मतलब जेरमी के नाम से इनको इंट्रोड्यूस किया जाता है, और बाकी तो फेस या तो वही कुछ कंफर्म नहीं हो पाता है, लेकिन जेरमी ही माना जाता है जनरली। His lungs, अब ये देखिए ये लंग्स का भी रोल अदा करता है फॉर सर मैमन। जब सर एपिक्योर मैमन आता है तब ये डॉक्टर का असिस्टेंट बनता है और अपना ना, अपना नाम क्या रखता है, लंग्स रखता है। And plays the role of the wise boy, और एक बहुत अच्छे, आ, आगे चलकर ये जो है एक बुद्धिमान लड़के का भी रोल अदा करता है, captain Face for the rest, मतलब एक कैप्टन फेस के रूप में ये बनता है। देखो इस तरह से नाम ये चेंज करता रहता है। He is responsible for finds clients for his con business, और इसी की वजह से इस कॉन बिजनेस को चलाने के लिए इनको क्लाइंट मिल पाता है, मतलब इन सबको क्लाइंट मिलता है। And brings him to the Lovebit house, और जो भी क्लाइंट मिलता है उन सारे क्लाइंट को ये लवबिट के हाउस में लाते हैं। क्लियर। अब यहाँ पर देखिए Doll Common, Doll also known as Dorothy, देखिए डॉल को डोरोथी भी कहा जाता है। Is a prostitute in the play, ये प्ले में एक प्रोस्टिट्यूट का रोल अदा करती है। और इनका जो सरनेम है, पूरा नाम क्या है, डॉल कॉमन। तो ये जो सरनेम कॉमन है, surname Common is pun, surname Common एक पन है, मीनिंग अवेलेबल टू एवरीवन, जिसका मतलब ये होता है कि हर किसी के लिए अवेलेबल, मतलब अवेलेबल है। और वैसे प्रोस्टिट्यूट मतलब होता ही वैसे काम ही। We come to know that Doll has sexual relationship with both Face and Subtle. और हमें जब ये प्ले पढ़ेंगे तो इस प्ले से ये भी पता चलता है कि डॉल जो है फेस और सटल दोनों के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप में रहती है, और आगे चलकर मैमन के भी साथ होता है। She is not that important number of the con business as Face and the Subtle are. देखिए वो जो है उतना इम्पोर्टेंट नहीं है इस कॉन बिजनेस को चलाने के लिए जितना कि फेस और सटल हैं, लेकिन इम्पॉर्टेंट तो है ही लुभाने के लिए, चलाने के लिए नहीं तो लुभाने के लिए। Yet she is needed to transform herself into a royal lady, यद्यपि इसे जो है यहाँ पर अपने आप को एक रॉयल लेडी के रूप में ट्रांसफॉर्म होने की आवश्यकता पड़ती है, टू स्टीयर मैमन, ताकि मैमन को आकर्षित कर सके, अपने जाल में फंसा सके, एंड डाइवर्ज हिज अटेंशन, और उसका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर सके, केंद्रित कर सके। At the end of the play, और प्ले के एंड में she runs away with Subtle, ये डॉल जो है सटल के साथ भाग जाती है विदाउट एनी शेयर, बिना किसी शेयर के, मतलब अपनी जान बचाकर भाग जाती है। पता चलता है पुलिस वुलिस आ गई थी ना लास्ट में। डैपर, अब ये चौथा करेक्टर है Dapper. Dapper, he is an extremely greedy legal clerk who wants to get a gambling fly a spirit that will help him to win the game of gambling. देखिए ये जो डैपर है ये एक्सट्रीमली ग्रीडी है, बहुत ज़्यादा ग्रीडी है। ली-, लीगल क्लर्क है, मतलब ये पे, आ, अगर वोकेशन से देखें, पैशन से, तो ये लीगल क्लर्क है, लेकिन बहुत ज़्यादा लालची है। Who wants to get a gambling fly a spirit, जो कि ये चाहता है कि उसको एक स्पिरिट, गैम्बलिंग फ्लाई नाम की एक स्पिरिट मिल जाए, और that will help him to win the game of gambling, जिससे वो गैम्बलिंग के गेम को जीत सके, जो कि जीतने में उसकी हेल्प करे, है ना। मतलब एक तरह से फेरी क्वीन को चाहता है कि इनसे रिक्वेस्ट करता है तुम मुझे फेरी क्वीन दिला दो। आ, Face when meets with Dapper, Face जब डैपर से मिलता है एट द पब, फेस जब डैपर से पब में मिलता है, tempts him to his Blackfriars house, तो उसे अपने मतलब ब्लैक फेरार्स हाउस की तरफ लाने के लिए जो है आकर्षित करता है कि तुम आओ यहाँ पर, और बाकी तुम्हारा वो डॉक्टर साहब हैं, सटल साहब हैं, वो जो हैं उनको पता है अल्केमी का नॉलेज, जैसे ये भर के जाते हैं, है ना।